हाय गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल exam academy पर, जहां पर हम NTA से रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को टाइम टू टाइम प्रोवाइड कराते रहते हैं। तो गाइस, यहां पर आप लोगों को बता दें कि NTA ने NET UGC NET का जो एग्ज़ाम सीट था उसको रिलीज़ कर दिया है। आप लोग इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर एग्ज़ाम सीट को डाउनलोड कर सकते हैं। जब लोग जब आप लोग इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे तो आपको यहाँ पर सबसे पहला ही यहाँ पर नोटिस देखने को मिल जाएगा कि पब्लिक नोटिस डे यहाँ पर thirteen November two thousand twenty one date and subject date and subject wise schedule for UGC NET December दो हज़ार बीस एंड जून 2021 साइकिल का जो ये नोटिस है यहाँ पर आप लोगों को देखने के मिल जाएगा। तो चलिए इनके नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर कर देखते हैं कि किस सब्जेक्ट का एग्ज़ाम किस दिन, किस सब्जेक्ट का एग्ज़ाम NTA किस दिन कराने जा रहा है। तो जो लोग हमारे चैनल पर अभी नए हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी ऑन कर दें ताकि हमारे द्वारा अपलोडेड सभी इंपॉर्टेंट वीडियो आप लोगों को सही समय पर मिल सकें। गाइज़, यहाँ पर हम NTA के ऑफिशियल वेबसाइट से इनके नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लिए हैं। आप लोग देख सकते हैं ये नोटिफिकेशन आज ही रिलीज़ हुआ है। इसमें आप लोगों का जो एग्ज़ाम का जो चरण है उसको भी मेंशन कर दिया गया है। ये 20 तारीख से आप लोगों का एग्ज़ाम स्टार्ट किया जाएगा 20 नवंबर से, और ये लास्ट इसका जो डेट है वो 5 दिसंबर तक आप लोगों का एग्ज़ाम कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के माध्यम से कराया जाएगा। यहाँ पर अगर आप लोग देखेंगे जो पहला डे 20 नवंबर का जो एग्ज़ाम कराया जाएगा उसमें तकरीबन कुल 36 सब्जेक्टों का एग्ज़ाम उस दिन लिया जाएगा। इसमें आप लोग अपने सब्जेक्ट के हिसाब से अपने शेड्यूल को यहाँ पर चेक कर लें। इसका नोटिफिकेशन का जो लिंक है मैं अपने मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मेंशन कर दूंगा, आप लोग वहाँ से इसके लिंक को डाउनलोड कर लीजिएगा। इसमें आप लोग देख सकते हैं कि adult education, Arabic Arab culture, Arabic, Chinese, comprehension study, Dogri, German, Gujarati, Indian culture, Japanese, Konkani, Maithili, Manipuri, Persian, यानी कि इसमें जो सब्जेक्ट से रिलेटेड जो एग्ज़ाम, जो लैंग्वेज से रिलेटेड जितनी एग्ज़ाम है सारे इसमें मेंशन कर दिए गए हैं। वो फर्स्ट डे में आप लोगों का एग्ज़ाम कराया जाएगा। फिर जो 21 नवंबर को एग्ज़ाम का डेट रखा गया है इसमें तकरीबन कुल पाँच सब्जेक्टों का एग्ज़ाम होगा, जिसमें लॉ का एग्ज़ाम है वो इक्कीस नवंबर को जो फर्स्ट शिफ्ट में कराया जाएगा और साथ में साइकोलॉजी का भी उसी दिन एग्ज़ाम है, ये भी फर्स्ट मीटिंग में एग्ज़ाम का डेट रखा गया है। इन्वायरमेंटल साइंस का एग्ज़ाम सेकंड मीटिंग में रखा गया है और उसके बाद परफॉर्मिंग जो आर्ट है यानी डांस, ड्रामा, थिएटर, उसका भी सेकंड मीटिंग में एग्ज़ाम है और फिजिकल एजुकेशन का एग्ज़ाम 21 नवंबर को कराया NTA कराएगा। जिन लोगों का जिन लोगों का पॉलिटिकल साइंस ग्रुप वन का एग्ज़ाम, यहाँ पर जो लोग पॉलिटिकल साइंस से हैं उनका एग्ज़ाम फर्स्ट शिफ्ट में है, या फिर जो लोग संताली, योगा, पॉलिटिकल साइंस, एडमिनिस्ट्रेशन और वुमेन स्टडी का एग्ज़ाम देना चाह रहे हैं उनका एग्ज़ाम जो है वो 22 नवंबर को NTA लेगा।
उसके बाद 24 नवंबर को NTA जो है वो economics, library and information science, Marathi, Punjabi, Sanskrit, traditional subject जो है उन लोगों का एग्ज़ाम जो है कि फर्स्ट एंड सेकंड शिफ्ट में इसका एग्ज़ाम लेगा। और उसी दिन जो है वेदांत और उर्दू का भी एग्ज़ाम NTA लेगा। ये जिन लोगों का इससे रिलेटेड सब्जेक्ट है उनका एग्ज़ाम 24 नवंबर को NTA कराएगा। उसके बाद 25 तारीख का जो शेड्यूल रखा गया है उसमें कॉमर्स, म्यूज़िक, कॉमर्स टू और वर्चुअल आर्ट का एग्ज़ाम NTA कराएगा। जिन लोगों का इससे रिलेटेड सब्जेक्ट है उन लोगों का एग्ज़ाम 25 नवंबर को फर्स्ट एंड सेकंड शिफ्ट में इनका एग्ज़ाम कराया जाएगा। आप लोग इसमें से अपना सब्जेक्ट, जिस जो भी सब्जेक्ट आप लोगों का है, आप उसके अकॉर्डिंग अपने एग्ज़ाम के डेट को यहाँ पर याद कर लें। फिर कॉमर्स सब्जेक्ट से रिलेटेड जिनका भी पेपर है वो यहाँ पर देख सकते हैं कि कॉमर्स थर्ड का एग्ज़ाम जो है वो 26 नवंबर और तमिल और साथ ही साथ कंप्यूटर साइंस का जो एग्ज़ाम है वो भी 26 नवंबर को कराया जाएगा। हिस्ट्री का भी यहाँ पर NTA ने हिस्ट्री का जो एग्ज़ाम डेट रखा है वो 29 नवंबर को रखा है और population studies, anthropology, history two का एग्ज़ाम जो है वो 29 नवंबर को फर्स्ट एंड सेकंड पाली में आप लोगों का एग्ज़ाम कराया जाएगा। फिर उसके बाद 29 के बाद 30 नवंबर को जो आपका एग्ज़ाम है वो मैनेजमेंट का एग्ज़ाम रखा गया है, जिसका सब्जेक्ट कोड यहाँ पर 17 मेंशन कर दिया गया है। यहाँ पर आप लोग ये भी देख सकते हैं कि ये जो इंग्लिश का फर्स्ट और सेकंड जो पेपर है वो 1 दिसंबर को इंग्लिश का पेपर कराया जाएगा। और उसके बाद इकोनॉ तीन दिसंबर को जो है वो education, Kashmiri, Malayalam, Russian, education part two, electronic science और उसके बाद सोशल साइंस का एग्ज़ाम तीन दिसंबर को रखा गया है। इनके जो एग्ज़ाम सीट है उसमें चार दिसंबर को Assam, Bodo, Odia, Telugu and labour welfare का एग्ज़ाम जो है वो चार नवंबर को रखा गया है। और पाँच पाँच दिसंबर को यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Odia, Telugu, labour and social science का एग्ज़ाम रखा गया है। आप लोग इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करके इनका नोटिफिकेशन, जो एग्ज़ाम सीट से रिलेटेड इनका नोटिफिकेशन है, उस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके अपने एग्ज़ाम के डेट को अच्छे से याद कर लें कि आप लोगों का जो एग्ज़ाम है वो किस डे को है। साथ ही साथ मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका Official LINK दे दूँगा, आप लोग वहाँ से भी इसको डाउनलोड कर लें। अगर हमारा वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को ऑन कर दें, ताकि हमारे द्वारा सभी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों को सही समय पर और समय पर मिल सके।